आई वी एम हेलो सौरब कैसे हैं आप बस बढ़िया प्रणे तुम बताओ सौरब पिछली बार जब शुरुती हमारे साथ थी एपिसोड नंबर 101 में तो हम लोगों ने जो 1991 प्रोजेक्ट है उसके बारे में हम लोगों ने बात की थी कैसे अर्थ्विवस्था थी 1991 के पहले और उसके पहानिया हम लोगों ने डिसकस की थी कैसे स्कूटर है इतनी अभाव में थी और फिर वो चीजें बदली स्कूटर टेलिफोन बड़ी बड़ी चीजों की तंगी रहती थी और फिर बदल गई अर्थ्विवस्था हमारी लेकिन उस बातचीत में हम लोगों ने एक तार खु पूरा बदलाव था कुछ बदलाव रहे गए क्या वह सब सुधार की बात हम लोगों ने की नहीं थी उस एपिसोड में बिल्कुल तो यह और इसमें तो और कितने सारे पहलू है तो यह पूरा जिसको बोलते हैं तीसमा साल है उन सुधारों का तो अलग लग तार अलग यही था कि भारत में नीती बदलाव आता कैसे है यह बहुत इंपॉर्टन सवाल है क्योंकि अक्सर लोग को लगता है रहे कुछ क्राइसिस आती है कुछ आपदा आती है तभी रिफॉर्म होता है लेकिन वह इससे इन्वेस्टिगेट करना बहुत जरूरी है क्योंकि हम लो व्यक्ति की कमी और हमने जैसा देखा ना वो कोई एक नेता है ना एक पल है ना एक व्यक्ति है और यह किस तरह से बदलाव होता है यह अपने आप में क्या जबर्दस कहानी बिल्कुल सौरब तो उसी मुद्दे पर आते हैं और आज का एपिसोड उसी विशय पर है और इस एपिसोड के लिए हमारे साथ फिर से जुड़ रहे हैं प्रकर प्रकर हमारे साथ पहले भी आये थे हम लोगों ने स्टेट कपासिटी पर बहुत अच्छी पुल्याबाजी की थी तो प्रकर फिलाल 1991 प्रोजेक्ट से जुड़े हुए हैं वहाँ पर एक फैलो की हैसियत से क कर रहे हैं और उन्होंने बहुत अच्छा पीपर भी लिखा है श्रेयस के साथ जिसमें उन्होंने यह जो राजनीतिक उतल पुतल थी 1991 के पहले उसका जाइजा दिया है तो प्रकर स्वागत है आपका एक बार फिर पुल्याबाजी में थैंक्यू प्रना थैंक्यू सौरप यहां वापस आके बड़ा अच्छा लग रहे हैं इस बार वीडियो के साथ देखो मैंने अपना हुलिया भी बदल लिया प्रकर तो प्रकर इसी बात पर बात करते हैं हम लोग क्योंकि हम इतनी ज्यादा हमें पता नहीं है अक्सर हम कहानिया सुनते हैं कैसी राजनीती थी ह हमारी पहले और क्या हुआ कि यह बदलावाया लेकिन इस पुलियाबाजी में थोड़ा डीप डाइव करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो एक आमधारना यही है कि हमारी अर्थवस्ता 1991 के पहले एकदम मतलब बंध थी प्रतिबंधक थी और उसके बाद खुलेपन क लेकिन हम लोगों पता है सच्चा ही हमेशा ऐसे एक्स्ट्रीम में नहीं होती थोड़ी बीच में होती है तो इसी मुद्दे को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले तो शुरुआत से ही बात करते हैं आपने भी जो पेपर लिखा है और उसके पहले भी जो अर्थ्यवस्था पर पीपर लिखे गए हैं उसमें कई डिसकेशन होते थे कि भारत की अर्थ्यवस्था 1991 के पहले कैसी थी और हम लोगों ने यह सब टर्म सुने हैं ना हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ वगेरा वगेरा तो पहले यह बताईए कि 1991 के पहले के काल को आर्थि 1991 के बाद खुला हो गया लेकिन कुछ फरक था तो बताईए ना क्या था तो बहुत सारे स्कॉलर्स ने अलग-अलग खंड बनाए हैं अर्विंद पानगरिया का जो खंड है वो जो खंडों जो उन्होंने जो विभाजत किया है वो सबसे सटीक मुझे लगते हैं और उन्हो उन्होंने जो ग्रोथ रेट जो है GDP का जो अनुवल ग्रोथ रेट होता है उसको लेकि उन्होंने वो विभाजित किया और उन्होंने तीन खंडों में विभाजित किया है उसे तो पहला जो है वो 1965 तक जिसमें जो ग्रोथ है वो चार दशमलग एक प्रतिशत है दूसरा जो उनका खंड है वो 1965 से 1881 तक जिसमें 3.2 प्रतिशत का ग्रोथ है और तीसरा जो है वो उनका 今日は 1981 से लेके 1987 तक वो पूरा 1991 तक नहीं जाते है क्योंकि आखरी के जो दो साल है 88 और नवासी 88 और नवासी आखरी के जो दो साल है 88 और नवासी उसमें बहुत जादा growth rate था इंडिया का भारत का और इस वज़े से वो उसके 2 साल पहले ही जो है रुख जाते हैं समझने की बात यह है कि जब और उस पीरिट में कितना था 81 से नवासी था 81 से अठासी था 4.8% का growth था और अगर आखरी दो साल उसमें मिला दे हैं तो वो 5.5% था क्या 6% तक चले जाता है आखरी दो साल बहुत ही जाता ज्यादा था तो पर देखे तो पहले 4.1 से 3.2 पे गया फिर वापिस इनवे 4.4 पे आ गया तो एक थोड़ा सा और इसे पहले का भी देख लें अजादी से पहले कुछ 2% टाइप का था तो एकदम से हम्मेरा डबल हो गया था एकदम सही तो जो growth rate जो British administration के अंडर था उससे बहुत बहुत अच्छा नहीं था 2%, 2% के आसपास चल रहा था और उसका अल्मोस्ट डबल हो गया था 47 के बाद पर एक और interesting चीज़ यह है कि जो national income में जो जो बड़ोतरी हुई थी वो जितनी उन 14 सालों में हुई 51 से 65 जितनी उन 14 सालों में हुई इतनी पिछले 50 सालों में नहीं हुई थी तो वो एक बहुत ही important phase था development का और वो शुरुवात तो नहरू से ही हुई उसकी और उनकी basic philosophy में दो चीज़े आती हैं पहली तो यह आती है कि जो भारी जो उद्द्योग है heavy industries एक तरफ उनका निर्मान हो और दूसरी तरफ smaller cottage industries हैं उन पे थोड़ा focus किया जाए यह इसलिए आती है क्योंकि बहुत बड़ी एक चीज थी उस समय कि हमें विदेशी देशों पे निर्भर नहीं होना है तो जो हमें बनाना है खुद बनाना है अपने आप बनाना है उन्होंने तो हमें बहुत लूटा है और अगर हम उनके पास अब जाएंगे तो और लूटेंगे तो उससे बहतर है कि अब हम सब खुद करें अपने आप करें self-reliance self-sufficiency यह सब 60 के दशक में जादा हुआ पर 50 के दशक में थोड़ा बहुत यह भी था तो जो उद्योगिक नीतिया है 48 की या संचपन की उसमें यह बहुत क्लिरली दिखता है कि foreign investment विदेशी निवेश जो है वो नहीं अलाव करते तो ऐसी उनकी सोच थी और इस सोच की वज़े से जादा तर जो industries बनाई गई वो भारी उद्योग थे और वो सरकार के अंदर थे क्योंकि यह भी सोच थी कि जो private जो है जो निजी जो निवेश करेंगे वो अपने लिए करेंगे समाज के लिए नि करेंगे तो जादा तर सोच यह थी कि उस समें देश को बढ़ाना है, समाज को एक साथ लेके आगे बढ़ना है, समानता लानी है पूरे समाज में, आर्थिक समानता लानी है उस वज़े से पूरे भारत का जो विकास है वो एक साथ होना चाहिए बिना किसी असंतुलन के और यह 51 to 65 का जो पीरियट था, वो यहां से यहां से जो है उसकी शुरुआत हुई इस सोच से उसकी शुरुआत हुई तो open general licenses जो है उसको widen किया गया, sorry मैं इसमें एक बात जोडना चाहता हूँ कि यह जो अध्योगिक जो नीतियां थी उनमें यह सब लिखा गया था पर नहरू खुद जो है वो ट्रेड के, वो जानते थे कि इसकी क्या importance है, क्या नहीं है तो उन्होंने, जब तक उन्होंने दोर समहा ली उन्होंने उतना discrimination जो है नहीं किया foreign investment में जितना ओद्योगिक policies में लिखा गया था, और यह बहुत clearly दिखता है, तो जो first plan जो है, उसमें वो लिखते हैं कि हमें, कि हमें पता है कि मतलब first plan पितंबर पंत ने लिखा था शायद, तो उन्होंने उसमें लिखा है कि हमें पता है कि trade व्यापार बहुत ही ज़ादा जरूरी है आर्थिक विकास के लिए, पर हम इस पे अब भी नहीं करेंगे, क्योंकि हमें लगता है कि रिसोर्स का एक waste होगा इसमें अगर हम अभी इसमें invest करेंगे तो फिर भी नहरू ने उन्हों ओवराइड कि अगर आप 51 का, सारी 61 का अगर budget देखें या 58 का budget देखें, उसमें भी कई सारे tax के जो rebates है, tax की policies है, foreign investment को उन्होंने promote करने के लिए जो है दी गई है तो विदेशी निवेशक जो है उनकी जो royalties है, उस पे tax उन्होंने जैसे कम कर दिया, जो capital जो है foreign investment के अंदर विदेशी निवेशकी जो पूंजी है जो भारत में आ रही थी, उस पे almost 45%, 45%, 45% जो है approval उसको मिल गए, तो उस time पे policies एक चीज़ बोल रही थी, पर जो leaders थे वो कुछ और कर रहे थी, और ये कुछ हद तक तो ये था, और अगर आपने व्यापार खोला, तो जितने, अगर आपने व्यापार खोला, तो वो आप नहीं, जो developed countries जो है, उनसे आप अच्छे से नहीं लरपाऊगे, कि developing countries प्राइमिरी commodities जो हती, agriculture वगएरा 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 वगएरा, वो एक्सपोर्ट करती हैं, तो वो उद्यों के countries के साथ आप नहीं, उनसे नहीं जीत पाऊगे, तो ये भी एक सोच थी उस समय, जगदीश भगवती ने लिखाए कि उस समय की जो सोच थी, वो जितने अर्थशास्त्री थे, उनकी वज़े से ही ये सोच ऐसी थी, तो अब सारे अर्थशास्त्री बोलते हैं कि उस समय ये ये वैसा था और क्रिटिसाइज सब करते हैं, पर उस समय यही डॉमिनेंट सोच यही थी, जितने बड़े मॉडल्स थे, हारे डुमार, रोजनस्टाइन, रोडान का बिट पुश मॉडल, अब जितने भी बड़े मॉडल ले लीजे, सब के सब ये एक ही चीज बोल रहे थे कि आपको निवेश करना है, सरकार को अपने देश में ताकि वो देश प्रकृति करें, ताकि वो देश विकास करें, तो उस समय यह सोच थी, और एक चीज मैं जरूर बोलना चाहूंगा कि जो कंट्रोल का जो रिजीम जो आया, लाइसे राज जो जैसे आया, वो भी उसी सम पहले जब World War II जब चल रहा था, तो उसमें Defense of India Act और Defense of India Rules ये दो लिखे गए, और उसके अंडर प्राइस कंट्रोल और चीजों का जो कंट्रोल है, वो उसके अंडर से सरकार को पावर मिलती है, और उस समय शायद वो वाजब था, क्योंकि आप सोचिए कि अगर लड़ाई चल रही है, तो सब कुछ सब के लिए नहीं है, मतलब चीजों की कमी है, तो वो सरकार की सोच ऐसी रहती है कि वो जिसके पास जादा पैसे हैं, उसको सब कुछ नहीं मिल जाए, अगर सो किलो चावल है और किसी के पास सो किलो खरीदने की शमता है, तो उसका मतलब यह नहीं इसके अंडर अभी भी कंट्रोल्स हैं इस देश में तो यह जो था 51 से 65 पैसर तक का जो पीरिट था वो उसमें लाजली ऐसी सोच थी और जो ट्रेड व्यापार या उद्योग ऐसे डेविलप हुआ जो पब्लिक सेक्टर जो है जो सरकारी निवेश का जो शेतर है वो सन 50 के द में एक सेकंड प्लाइन जो लिखा गया उसका ड्राफ्ट प्लाइन फ्रेम अगर आप पढ़ेंगे तो मतलब मैं तो आपको क्या बता हूं मैं क्या सोच रहा था उसमें PC महला नोबिस जो बहुत ही मतलब मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूं पर उसमें उन्होंने 5 सा सारी फिर सारी सीजें सोची जाती है कि अब हमें कौन सी रोड कहां बनानी है कितना पैसा आएगा कितना नहीं आएगा और तो वो जो है वो देखके थोड़ा मतलब मैं तो मेरा जनम उनने से क्यानवे का है तो मैं तो मैंने सोशलिजम वाली जिन्दगी समाजवाद वाली जिन्दगी बिल्कुल भी नहीं देखिये और जब मैंने यह पढ़ा तो मैं थोड़ा सा हिल्स आ गया आप ऐसे बोल रहे हो जैसे कि भारत अभी सोशलिजम नहीं फॉलो करता पर ठीक है समझ गया हम नई सोशलिजम तो काफी पर अब उस से तो से तो सेंट्रल प्लानिंग लेकिन एक हद तक तो साइकल चलाने के लिए भी आपके पास परमेट होना चाहिए था वो भी हम लोगों ने पढ़ा है तो वह सब तो छोड़ा है हम वह गलिया पर लेकिन प्रकर आपने मतलब एक तो काफी जिसको बोलता है ना चौकाने वाली चीज़ें बोली है जो कि अ नहरू से सिंपथी भी रखते हैं लोग वो बोलते हैं कि नहरू वैसे बहुत अच्छे थे और मतलब उनके पॉलिटिकल आइडिया अच्छे थे लेकिन एकॉनमी पर लोग उनने उन पर गिवप ही मार रखा है कि लेकिन जो कंपैरिजन है कि जो पिछले 50 साल में नहीं हु उस तमय की जो भी अच्छी एडवाईस थी वो ले ली उन्होंने और लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा कोई बुरा नहीं है राई कि जो 50 साल में जो नहीं था पिछले वो उन्होंने 15 साल में अपने कारेकाल में उतना करके दिखाया इग्जैक्ली तो 50 जो है वो बहुत ही अ अगर आप मुझे फाइनांस मिनिस्टर राइम बना दें तो मैं रोज बैठके यह नहीं देख रहा कि क्या ग्रोथ रहीगी इस देश की मतलब बहुत सारी चीजें हैं जो मेरे ध्यान में है कहीं पर कोई रायट हो रहा है कहीं पर कोई फ्लड आ रहा है कहीं पर कुछ और तो उस समय तो आप सोचिए कि मतलब जब कुछ भी नहीं है आपको प्लानिंग कमिशन बैठाना है आपको इलेक्शन कमिशन बैठाना है आप सोच रहे हो कि जूनागर को मैं कैसे भारत का एक पार्ट बनाओ तो मतलब बहुत सारी चीजें वहाँ पर चल रही है तो आपकी जैसे किये गया जैसे एक नीती के अंडर सेंट्रल गवर्मेंट को जो सरकार को पावर दी गई कि वो को अपने अंडर ले सकती है कोई भी उद्योग को अपने अंडर ले सकती है अंडर सम क्रेटिरिया व्ल्ड वार टू का था व्ल्ड वार टू में क्यूंकि आया था ना तो तब से चल रहा हो और उसके बाद वो इंडस्ट्रिल डिस्प्यूट्स आक्ट जैसे एक आ गया इंडस्ट्रिल डेवलप्मेंट अगर मैंने एक मशीन डाली है और उस मशीन को मुझे बदलना है तो मैं को सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी क्यों क्यों कि अगर मैं मशीन को बदलूँगा तो ऐसा हो सकता है कि मैं लोगों को निकाल दो लोगों की जॉब चली जाएगी तो यह कुछ चीजें हैं जहां मैं सोचता हूँ कि शायद महीं अगर होती ही तो अच्छा होता पर मतलब पता नहीं फिर भी बहुत रिस्पेक्ट है नहरू जी के लिए उन्हों ने जो बनाया और उनको जो जॉब दिया गया था इस पर मैं थोड़ा यह दो तीन चीज़ा कहने जाएगा एक तो नहरू के टाइम का अगर किसी को सोच देखनी है तो वो गाने का वीडियो यह देख लो छोड़ो कल की बात है कल की बात पुरा उसमें पूरा मतलब एक पॉप कल्चर समरी मिल जाएगा आपको कि क्या एडि करते हैं ना ग्रोथ वर्सिस पॉवर्टी और गरीबी हटाने का काम तो एक्चुली तब 1950 से ही नहरू ने भी लिखा हुआ है कि भारत को में अगर गरीबी हटानी है तो एक ही तरीका है और वो है जो नैशनल इंकम राष्ट्रिय आए उसको कैसे बढ़ाया जाए जब तक ह आइडिया उतना डॉमिनेंट नहीं था उनके टाइम पर यहीं था कि कैसे नैशनल इंकम जल से जल बढ़ाई जाए अब अहां उनका डिफरेंस ऑफ ओपीनियन था आज की सोच से तब यह सोचती जैसा प्रकर ने कहा कि नैशनल इंकम को अगर बढ़ाना है तो सरकार ही बी पता है लेकिन और हम लोगों ने डिसकस किया है यूज ऑफ नॉलेज इन सोसाइटी फ्रेटरिक हाइक का जो ऐसे था जिसमें कहते है कि यह जो डी सेंट्रलाइस सोच है वह बहतर है ना कि एक कोई इंसान सोचे वह भगवान तो है नी तो ठीक है यह था और तीसरी बात जो प्रकर आपने कहीं कि ग्रोथ रेट काफी अच्छी थी उस टाइम के हिसाब से और अमारी परिस्तिति को देखे नाइंटीन फिफ्टीवन टू सिक्टीफई में तो उस काल में जो ट्रेड था उसको उन्होंने थोड़ा नजर अंदास कर दिया था मतलब जैसे चल रहा है ले लेता है यह सब चीज ना तो 1951-65 में अगर हम रोग रिपोर्ट कार्ड देना चाहे तो शायद काफी पॉजिटिव चीजे भी हुई थी उस टाइम ना की नेगेटिव लेकिन अभी हमको लगता है सब सोशलिजम था सब सोशलिजम खराब था और उसके बाद 1991 में ही सब चीज होने शुरू है बात सही है कुछ चीजें जो मुझे लगता है कि नहरू की वज़े से गडबर हुई 65 में डिरेक्ट ब्लेम तो पॉलिसी में आप कैसे किसी को दोगे पर जैसे 61 जब ये ग्रोथ हुई और सब को पता चला पहला प्लान और दूसरा प्लान बहुत अच इशारा था निजीशेत्र की तरफ उनका इशारा था मुनोपलीज की तरफ और उसके बाद एक मुनोपली एंक्वाईरी कमिशन बैठा उस मुनोपली एंक्वाईरी कमिशन ने बो ला च्बीं को बात जो साघी ती मेरे स्वह पर कुछ 40% अप्रूविल सारे टाटाउस के पास थे, 20% बिरलास के पास थे और बाकी के जो बचे थे वो किसी और के पास, ऐसे तो कुछ हद तक वो बात सही थी, solution इसका यह निकाला गया कि अब हमें monopolies को जो है control करना है, अब उसको control कैसे करेंगे, उस पे committee बठाएगी उस committee ने बोला कि उनको हम control करेंगे और licenses से और license डाल की, अब उसके बाद एक और committee बठाएगी उस committee ने बोला कि नहीं नहीं जो licenses हैं, वो ही problem है जो monopolies जो बन रही है वो licenses की वज़े से ही बन रही है क्योंकि ऐसा हो रहा है कि कोई एक bureaucratic officer वहाँ बैठा है, वो आपको license दे रहा है, अगर आपके बस पैसे हैं उनको देने के लिए तो आपको license दे देगा, नहीं तो उसको देगा जिसके पास पैसे और वैसे ही, capitalist economy में जैसे box ने जैसे किया था कि it's money, commodity money, तो आप कुछ बेच रहे हैं ता कि आप पैसा कमा, उसको invest करो, उससे और पैसा कमा, तो कोई अगर पैसा कमा रहा है, तो उस समय जब कोई redistribution नहीं है, तो उनकी सोच ये थे, कि वो और पैसा कमाता जाएगा, और पैसा कमाता जाएगा, तो उसको फिर रोखना है और वैसे, ये सब फिर solve करने के लिए एक तीसरी कमिटी बठाएगी, फिर एक चौती कमिटी, तो सन साथ के दशक की, अगर आप industrial policy के recommendations आप देखें, तो सारे ऐसी जाते हैं, पहले एक Monopolis Inquiry Commission, स्वामीनाथन कमिटी, दत कमिटी, आरके हजारी कमिटी, सब ऐसी चल रहा है पर दो-तीन चीजें और हैं, जो होती हैं, जहां नहीं नहरू को ब्लेम जाते हैं, नहीं किसी और को, कि बहुत सारे जो हैं, जिसको हम बोलते हैं, exogenous shocks या external shocks जो हुए, तो जैसे 62 की जो वार हुई चाइना के साथ, मतलब कुछ अद तक आप कह सकते हो कि जो भी नहरू की गलती थी या कृष्णा मेनन की गलती थी या जो कुछ भी पर, मतलब economy के तोर पे देखें, तो वो एक exogenous shock ही है, तो 62 की वार चाइना के साथ, 65 की वार पाकिस्तान के साथ, फिर 67 में और 66 में और 66 में में दोनो drought था, मतलब एक दम सुखा पढ़ गया था, अकाल आ गया था, तो crop completely fail हो गया था, सब कुछ fail हो गया था, उसके बाद 71 में फिर एक और लड़ाई, उसके बाद 73 में oil price shock, तो बहुत जादा जो है, उस मतलब 65 से अगर आप शुरू करें, आप 62 से शुरू करके, अगर आप 75 तक लिखे जाओ, 10-12 सालों में, बहुत जादा damage जो है Indian economy को हुआ था, और उस वज़े से बहुत problems होगी थी, तो मैं political economy इसकी समझाता हूँ कि अगर drought अगर हुआ है, अगर अगर पड़ा है, तो आपके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, तो आपके, मतलब, लोग क्या खाएंगे, तो उसलिए आप जाते हो किसी US के पास, और US उस समय उनके पास बहुत जादा crop हो रहा था, bumper crop था उनके पास, पिछले दस सालों से, तो उन्होंने एक स्कीम चले थी, इसको बोलते है, PL 480, Public Law 480, उस नीती के अंतरगत, वो सब को, मतलब, जो भी developing countries थी भारत जैसी, उनको कुछ-कुछ अनाज भेजते थे, और वो, I think, मेरे ख्याल में, 56 के टाइम से शुरू हो गया था, तो भारत भी और सन, 66 और 66 में, सिर्फ दो सालों में, हमने उनसे 20 मिलिन टन ग्रेन लिया है, जब हम 5 सालों में 25 लिया था और 2 सालों में 20, तो इतनी बुरी प्रॉब्लम थी और हम इतना उन पे dependent हो गए थे, अब क्योंकि हम उन पे इतना depend कर रहे हैं, वो हमारी policies को ज़ादा, वो हमारी नीतियों को फिर अपने हिसाब से करना चारे थे, और उसी में आया था एक एक और devaluation का of million जिसे कहते हैं, of million का एक दौर, और ऐसा हुआ था कि हमारे पास, और उस समय जब हमने of million किया, तो बहुत ज़्यादा pressure था, World Bank से और अमेरिका से, कि आप इसको devalue करो, पर RBI ने 1962 में एक study already की थी, पिंधर करके अंडर, कि क्या हमें of million करना चाहिए, और उस study नह बोला था, नहीं, नहीं करना चाहिए, internal हमें पता था कि हमें नहीं करना है, और 64 में जब नहरू की death हुई, तो 65 में लालभादो शास्त्री आए, प्राइम मिनिस्टर बने, प्रधान मंत्री बने, उन्होंने एकी साल में पूरी सोच बदल दी, उन्होंने बोला industry अध्योग बहुत हो गया, अब हम agriculture पे focus करेंगे तो एक उनका पहला ये था, दूसरा ये था कि बहुत स्वाभी मान था कि भारत देश के प्रधान मंत्री कैसे जो है भारत की मुद्रा की जो value है, वो कम कर दें, तो devaluation के वो बहुत जादा against थे, और उनके साथ साज उनके finance minister थे, टीटी कृष्णमचारी, वो तो बहुत ही जादा against थे, तो 65 में एक meeting हुई थी, World Bank में, World Bank की meeting हुई थी, उसमें और IG पटेली अपनी किताब में लिखते हैं कि टीटी कृष्णमचारी इसले भी बहुत जादा against थे, क्योंकि जिस तरह से America और World Bank हमें बोल रहा था ये करने के लिए, वो ही बहुत ऐसे offensive था, तो उस व जादा गया, ताकि नया finance minister बठाए जाए जो devaluation करें, जब तक January की शुरुआत हुई 1966 में, तब शास्त्री जी की डेत हो गई, 11 जाद्वरी को, 10 दिन बाद इंद्रा गांदी जी आई, पावर में और उनको उस समय गूंगी गुडिया बोला जाता था, वो informational broadcasting minister थी, शास्त जी को जाना था Lyndon Johnson से मिलने मार्च में, 1966 में, उनकी डेत हो गई थी, तो अब इंद्रा गांदी गई उनसे मिलने, और उनसे मिलके negotiate किया, कि हमें इतना इतना खाना चाहिए, इतना इतना ग्रेन चाहिए, और वो सारी बाते हो गई, पर जब वापस आए, तो फिर foreign exchange जो था हमारी जो विदेशी मूद्रा थी, वो में के महिने में बहुत ही जोर से गिरी, और जून में जो है devaluation करना पड़ा, अवमूलियन करना पड़ा, उस समय सिर्फ तीन या चार लोग थे सरकार में, जो अवमूलियन करना चार है, एक थे PC भटाचारिया, जो RBI के governor थे, दूस उस समय हमारे ambassador थे US में, तो उन्हें सारी खबर थी कि World Bank क्या सोच रही है, और US क्या सोच रहा है, और उनके जितने counterpart थे, उन्होंने समझा दिया था कि अगर आप अवमूलियन नहीं करेंगे, हम आपको नहीं खाना देंगे, हम आपको नहीं aid देंगे, और defense expenditure हमारे बहुत मतलब double हो गए थे, almost 4% GDP का 4% हो गया था, जो double था, और industry जादा develop हुई नहीं थी, तो हम बहुत जादा dependent हो गए थे, I think, 65 या 66 में हमें 1250 मिलियन डॉलर चाहिए थे, US से, और उन्होंने मना कर दिया, तो Lyndon Johnson ने short pether की एक policy शुरू की, जिसमें हमें जो नहीं भेजना था, तिहाई भेजा, और तो उस policy को, मतलब इंडिया में इतनी बुरी हालत होगी थी भारत में की, मतलब बहुत ही जादा खराब हालत थी, तो बीके नहीरू इस policy को बिलाते है, from ship to mouth, की जो खाना जो आ रहा था, वो ship से आ रहा था, और सीधा लोगों के मुँ में दिया जा रह क्यों चाहा रहे थे कि कम हो? थोड़ा प्यार महबबत से करवा लेते हैं तो उन्होंने कहा कि घरदन पकड़के हमसे करवा रहे हो तो लोग बुरा मान के और हर जगा मतलब लंडन में कुछ मीटिंग्स हुई और जहां जहां जितने अकाउंट्स पने सब में बहुत ही जादा गाली गलोज पर तो नहीं उत्रे पर वैसा ही कुछ-कुछ यह थोड़ा समझने की ज़रूरत है एक तो जो मुद्रा का रेट है वो हमारे भारत में ब बहुत अच्छा स्पीच भी दिया था 99 में कि यह सिर्फ एक नंबर है इससे आपकी सम्रिद्धी वगएरे पर कोई फरक नहीं बढ़ता आप येन का अमाउंट देख लीजिए कि कितने हजार येन बनाते हैं एक डॉलर पर जापन बहुत सम्रिद्ध बारत से तो ठीक है फ इंपोर्ट सस्थे कराना चाहते थे खना क्योंकि वहीं उनकी एकानोमी थी भारत को तो नूट रहते उसी तरीके से तो एक तरीके से हमें devaluation चाहिए था उससे हमारी exports बढ़ते फाइदे मन दोते और तो एक तरीके से policy logic था उसमें पर शायद आप जैसे कह रहे हैं कि अमरीका ने force किया तो उसकी वज़े से जो repercussion से हो तो और negative हो गए क्योंकि यह devaluation का जो lesson लिया policy lesson यह हुआ कि हम लोगों ने कुछ अच्छा किया अमरीका के बोलने पर लेकिन अमरीका ने दगा दे दिया तो अमरीका दगाबाज है और यह 1966 से जो चल रहा हो आज तक कहानी वही चल रहे है अमरीका दगाबाज यही कहानी चलती है अभी तक एक दम सही नहीं मतलब devaluation जो है वो एक अच्छा move है उसमें उसका policy logic था भी भगवती ने एक paper लिखा था एक economist ने के अन राज उन्होंने भी उसके बारे में लिखा था कि क्यों devaluation करना चाहिए problem यहाँ आए कि सिर्फ devaluation एक solution नहीं होता है devaluation के बाद आपको बहुत सारी नीतिया लानी पड़ती है exports promote करने के लिए trade promote करने के लिए जो आप तभी ला सकते हो जब internally आप जब अंदर से politicians भारत में इस चीज से convinced हों तो problem ऐसा रहा कि जब वो हमें बोल रहे थे devaluation करने के लिए यहाँ पे लोग हाँ हाँ तो end में आके तो बोलना पड़ा pressure में आके करना पड़ा पर किसी ने conviction नहीं था उस समय और दूसरी बात यह भी है कि हम fabian socialism की बाद में बात करेंगे पर उस समय आइडियाज बहुत जादा left dominated थे तो और नहरू ने वैसी monopolies और private enterprises जो है निजी जो निवेशक है उनके against काफी जो है उस दशक में कई सारी बातें हुए तो इससे ऐसा भी हुआ कि अगर हम यह अवमूलियन करेंगे तो उनको फाइदा होगा और यह देश के लिए अच्छ टाइगर्स जो है वो 60's के टाइम पर ही export जिसको बोलते हैं export lead industrialization उन्होंने वो करके उसी समय अपनी economies को इतना बढ़ाया है और उनके per capita incomes तो बहुत ही साथ होगा बिल्कुल और मैंने यह भी सुनाय लोग अकसर टाइवान के बारे में बोलते हैं ताइवान इतना successful है क्यों कि उन्होंने खुद की इंडस्ट्री बने लेकिन लोग trade की data देखते ही नहीं है क्यों 1950 से ताइवान ने इंपोर्ट टैरिफ्स कितने कम कर दिये कितना export पर export आप तब तक नहीं कैसे इंपोर्ट टैरिफ्स कम ना करो तो कौन बनाएगा आपके तो वो सब चीजे ताइवा और साउथ कुरिया बने आज लेकिन हम लोग एक थोड़ी एकदम एक संकीर्ण मनोवृत्ति से देखते हैं कि यार यह इसलिए होगा क्योंकि उनकी सरकार ने कुछ एक नई चीज़े की और खुछ से इंडस्ट्री बने तो हम लोग शुरुआत करते हैं अब आपने बात की नहरू के टाइम की तो पहले वहीं से ही थोड़ा और एक जानना चाहते हैं यह फेबियन सोशलिजम की बात हुए आपने यह नाम भी लिया इस शब्द का तो यह क्या है फेबियन सोशलिजम यह वाक्यान क्या है इसका इंपॉर्टन्स क्या था और यह क्यों इतना पॉपि जब तक आपको आर्थिक समंता मिले और वहां से जो है फेबियन सोशलिजम की सोच शुरू होती है तो उसमें कई सारे पहलो आते हैं जैसे फेबियन सोशलिस्ट जो होते हैं वो यह सोचते हैं कि जो स्टेट है वो सेंटर में रहेगा और वो स्टेट जितने अर्थव्यवस्था में, सारी स्टेट अपनी पावर से सेटल करेगा, नैशनलाइजेशन होता है, इंडस्ट्रीज का, यह सब कुछ फेबियन सोशलिजम की सोच के, की सोच के अंडर आता है, और इसकी शुरुवात, इंटरिस्टिंगली होती है, लंडन स्कूल अव एकनॉम अटेंड की है, और जोज बनाट शौर, जो फेबियन सोसाइटी के मेंबर थे, उनके साथ नहरू के तालुकात बहुत जाद अच्छे थे, और लंडन स्कूल अव एकनॉमिक्स में प्रोफेसर थे, हैरिल लैस्की, तो हैरिल लैस्की की जो सोच है, वो सारी फेबियन सोशल उन्होंने तो ऐसी बोल दिया था, पर इनने काफी सीरिस्टी ले लिया कि अभी भी हर कैबिनेट मीटिंग में एक कुरसी खाली रहती है, हैरिल लैस्की के भूत के लिए, क्योंकि उनका प्रभाव इतना जादा था, हमारी इंडिया की पॉलिसी पे, कि आज तक जो है, फे बर्नार्ट शौ तो प्ले राइट थे, ना मतलब तो वो कहां से आगए इसमें, फेबियन सोशिलिजम, इकनॉमिक्स की बात कर रहे हो आप, लेकिन वो फेबियन सोसाइटी की भी बात करते हैं, कि पूरी सोसाइटी ट्रांसफॉर्म हो जाएगी ना इस चीज़ से, कि वही समय भी वो लिखते हैं, कि उन्होंने गांधी को बचा रहे थे, तो उन्हें लिखा था है, कि हम गांधी की तरह ये ऐसे गाओं वाले नहीं हो जाना चाहते हैं, हम चर्खा चलाते हैं, पर वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, हमारी नीती वैसी नहीं होने वाली है, लेकिन हम क्लियरली ये मानते हैं, ये 33 में भी नहरू ने बोला कि हम बड़ी इंडस्ट्री बनाना चाहते हैं, और हम इंडस्ट्री सरकार की होनी चाहिए, प्राइवेट हाथों में नहीं होनी चाहिए, तो ये उनका उस टाइम से था और फिर उन्होंने किया भी उनकी वो 15-20 साल में जो है, उस समय मेरे काल चाहिए, हायक को कोई पूछता थोड़ी था, हायक ने बोला था, लेकिन वहाँ पर भी तो यॉरोप में भी तो हायक को गालिया ही मिल रही थी बचारे को, और वो उसका एक और कारण था कि हायक जो है, उन्होंने और ये निकलिस वापशॉट की एक बड़ी अच्छी किताब है, की हायक इंग्लिश नहीं बोलते थे बहुत अच्छी, और हायक इस्ट यॉरोप से थे क्योंकि, हाँ, आस्ट्रिया से थे, तो वो जर्मन लिखते थे, मैं भूल गया कौन सी भाशा वो बोलते थे, पर वो उसी में बोलते थे, उसी में लि इडियाज इतने जादा इसलिए भी आए क्योंकि बहुत लोग इंग्लिंड गए, कृष्णा मैनन थे वहाँ पे, बीके नहरू थे वहाँ पे, नहरू तो थे ही वहाँ पे और उस समय लेबर पार्टी भी इंग्लिंड में थी, जो फेबियन सोशलिस से तालुकाद रखते लेबर पार्टी वाज इन फेवर की इंडिया को इंडिपेंडेंडेंस विले, तो इस वज़े से भी एक छोटा सा जो है गुट सा बन गया था, और वही अब हम भुगत रहे हैं, तो वहाँ इसलिए हम लोग ने ये एक पुराने एपिसोड में प्रणे डिसकस भी क्या था इस सवाल में, तो वही तीन आइडियास थे ना, मेन एकनोमिक्स, इन पॉलेटिक्स में, क्योंकि आप सोचो, गांधी तो चाहते थे कि विलेज में ही सब कुछ बनाएं, उस उस टाइम के आप तीन आइडियास को देखो, तो उसमें नहरू और अंबेटकर के आइडिया त यह सब, तो कितनी रेवलिशन, और अमबेड का तो एक और कदम आगे थे, उन्होंने तो सौरव हम लोगों ने बात भी किती, उन्होंने कहा था कि जहां प्राइवेट सेक्टर हो, जहां पब्लिक सेक्टर जरूरी है, वो हो, तो वो एक और कदम आगे थे, कुछ रिस्पे अगर गांधी की बात माने लेते हैं, तो तो गए और मतलब उस्तों में काफी हालत खराब हो जाती है, मैं पिछले हफती इंगलेंड में था और मैं वहां कि जब मैंने गाओं देखे, तो मैं को लगा गांधी शायद सही थे, अगर आप इंगलेंड के गाओं यहां ले अगरी नहीं करते हैं, पर काफी और चीज़ है, लेकिन ठीक है, अब हम लोग आजाते हैं आगे, तो यह आपने बात की और आपने पहले जो बोला की कंट्रोल भी आना शुरू हो गया थे इस टेम पे, हना तो राजा जी ने जो यह लाइसेंस परमिट राज है, यह उन्हो लोगों ने सुना है, यह 1958 में बजेट एक्सजेंज मैनेजमेंट अग था, उसके बाद थोड़ी काया पलट होने लगी तो थोड़ा बताईए इस मुद्धेपर, तो डो चीज़े हैं, तो राजा जी का जो लाइसेंस परमिट राज है, उसकी सोच वो डिफेंस ओफ इंड उनको फिर distribution की problem जो है, वो licenses solve करते हैं essentially, तो वैसे तो अगर देखा जाए, अगर frictionless world है, तो तो आप एक set criteria रखो, उसके basis पर अगर आप criteria match करते हो, तो आपको license मिल जाएगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, पर ऐसी दुनिया है नहीं, तो जो bureaucrats हैं, वो आ जाते हैं, और वो सब बीच पर आ जाते हैं, तो इस वज़े से licensing system में बहुत जादा problem हो जाती है, इसके दो-तीन चीजें हैं यहाँ पे, तो पहला तो यह है कि licenses financially और physically दोनों के लिए जो है use किये गए, तो ना कि आप बस कितने पैस, जैसे हम आजकल जैसे हम IMPS से या NEFT से सिफ दू लाख जो भी हमारी daily limits हैं, उस समय physical control भी थे, आप कितना गेहूं खरीद सकते हो, आप कितने गेहूं अपने पास रख सकते हो, आप कितने biscuit के packet खरीद सकते हो, आपके बस कितनी telephone line हो सकती है, तो यह physical controls और financial controls दोनों ही का एक sort of mix था, और दूसरी बात यह थी कि यह production पर यह सारे controls थ कोई भी चीज का movement अगर हो, तो movement controls थे, allocation के लिए controls थे, pricing का control किया गया, क्योंकि लोगों को फिर लोग पैसे कैसे देंगे, इसके कौन कितने पैसे देगा वगेरा वगेरा, तो पहली बात तो यह है, दूसरी बात यह है कि यह control हर चीज में थे, मतलब आप सोचिए 1940, और मैं 1943, textile, collier control 1945, मेरी यह list में कम से कम 25 हैं, जो सिर्फ 1940, 41, 45, 48, सिर्फ इसी जो है इनी सालों में इनको issue किया गया, तो यह सब वर्ल्ड वार टू के बाद का जो phase था, उसमें यह सारे controls आए, जब आजादी मिली और जब independence हुआ, तो यह controls, industrial controls में बहुत जल्दी transform हो गये थे, तो 1948 का जो अध्योगिक नीती थी, 1956 की जो नीती थी, उसमें यह control जैसे है कि आप कौनसी factory कहां बना सकते हो, आपको वो factory वहाँ बनाने के लिए ऐसे XYZ criteria meet करना पड़ेगा, वगरा वगरा, कुछ time तो control ऐसे भी थे, जैसे 65 या 66 में जब कमी बहुत थी चीज़ों की, तो factories को, cotton factories को बोल दिया गया कि आपको हर हफते के एक दिन तो छुटी लेनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे पास चीज़ें नहीं आपको देने के लिए, तो इतना जो है, और यह सब इन control से ही आया, मतलब यह जो act से, जो नीतियां थी, इननी की वज़ए से सरकार को यह power मिली, कि वो कि उसी को बोल सकें कि आप कितने दिन खुल सकते हैं और कितने दिन बंद रख सकते हैं, तीसरी चीज़ इसके बारे में यह थी, कि जो तीसरा 5-year plan था, वो जब खतम हुआ, उसके बाद इंदरा गान्दी जो हैं, तीसरा 5-year plan खतम हुआ उसके बाद डिवालुएशन हुआ, उसके बाद इंद्रा गांधी बहुत जादा लेफ्ट चली गी, क्योंकि यह जब सारी ये पॉलिटिक्स हुई, इसके बहुत जादा कम हो गई, तो उन्होंने सब कुछ, सिंडिकेट जो था उस समय जो दूसरा भाग था कॉंग्रेस का, उन्होंने उस पे सब कुछ डाल दिया, और वो एकदम लेफ्ट चली गी, तो उस वज़े से उनके, वो लेफ्ट इसले चली गी था कि उनको लेफ्ट का सपोर्ट मिले, उनकी पॉलिटिकल जो है वो रहे, तो इस वज़े से जो कंट्रोल्स का जो रेजीम है, वो और जादा जो है बढ़ गया, तो उनके अंडर बैंक को नैशनलाइज कर दिये गए, उनके अंडर जो कॉल है, वो पूरा जो है नैशनलाइज हो गया, 73 तक ये चलता रहा, उनके जो एडवाईजर्स भी थे, पियन हकसर हैं, जो उनके सेक्रेटरी थे, उनके ऑफिस में, वो हार्ड कोर कॉम्मिनिस थे, पियन हकसर, तो उन्होंने वैसे लोग भी अपने आसपास बठाएं, और ये कंट्रोल सिफ मतलब नाम के लिए नहीं थे, मतलब वो रियल, वो एनफोर्स होते थे वो कंट्रोल और उसका कोई एनफोर्स करने का कोई अपारिटिस नहीं था, जैसे उन्होंने MRTP, जो है ACT, जो है उन्होंने लागू किया, जिसमें वो मोनोपलीज को कंट्रोल करेंगे किसी तरह, अब वो कैसे करेंगे, क्या करेंगे, उसका, मतलब क्या करेंगे तो ठीक है, वो तो आपने पेपर पे लिख दिया, पर क्या आपके पास लोग हैं वो करने के, क्या आपको पता है कि आपको कितने और लोग चाहिए उसमें, या कितने और ओफिसेज बनाने, तो वो सब नही जाओ तो ऐसे करके और वो पार्टी के नाम पे वो सारे पैसे जो है वो लेते थे तो लाइसेंस राज जो है वो यहां से बहुत जादा मतलब एक्सपैंड हुआ और मतलब बहुत ही जादा हो गया इसके बाद अंटिल 1975 1975 के बाद से कुछ कुछ कम होना शुरुआ जादा तर क मैं भी जब कभी डेटा वेटा नहीं देखा था तो लगता था कि 91 में बस एक कुछ चमतकार हो गया टाइप से और फिर जब भी वो ग्राफ देखे जीटीपी ग्रोथ वेगरा के तो दिखता है कि 82-84 टाइम से जो ग्राफ है वो काफी जिसको बोलते है इस डिरेक्शन ग् बदल गया लेकिन डिरेक्शन इतना पहले कैसे चेंज हो गया था और उस टाइम पर कोई डिरेक्शन हुआ भी नहीं चेंज तो ये 82 में ऐसा क्या-क्या हुआ जिससे डिरेक्शन चेंज हो तब भी तो कुछ बड़ा हुआ होगा जी बिल्कु और क्यों हुआ तब भी रशा इंद्रा गांधी ने क्यों एकदम से अपना कॉर्स चेंज किया इसका ज़ादा तर और मैंने उनके कुछ जो उनके साथ काम कर चुके हैं उनसे बात की तो ज़ादा तर इसका क्या बूलुश्रे इसका संजय गांधी को जाते है जितना जितना मुझे समझ आ रहा है क उन्होंने इंद्रा गांदी की सोच बदली राजीव गांदी तो बिलकुल उसमें नहीं थे politics में तो बिलकुल भी नहीं थे तो जब इंद्रा गांदी 1980 में जब आई वापस elect होके तो एकदम से 1980 में 6th जो है छटा 5-year plan बना था और 1985 में 7 वा 5-year plans में growth development productivity 1982 was year of productivity उन्होंने बोला था year of productivity तो वो बहुत ही ज़ादा focus कर रही थी industrial production पे 1980 में लेकिन संजे गांदी की तो death हो गई थी 1980 में 79 में या 80 में 80 में हुई है death संजे गांदी की तो और ये नीतियां चेंज हुई 82 में लेकिन तो संजे गांदी ने कैसे श्रे ले लिया इस चीज़ का संजे गांदी को श्रे इस ले जाता है क्योंकि उन्होंने 77 79 तक अच्छली मारुती establish करने की कोशिश की थी और वो जो conversation थे जब वो अपनी mother के साथ जब जो भी conversation कर रहे होंगे ऐसा लगता है कि उन समय में उस समय में उनका mind change हुआ वो तो ठीक है अगर सही में business business चलाने की कोशिश करो लेकिन यह कि मतलब आप इंद्रा गांदी के बेटे हैं और try करोगे तो आपको थोड़ी दिक्कत आने वह लेकिन शाइद इतनी बुरी हालत थी कि प्राइम मिनिस्टर के बेटे होकर के भी आपके पापड बेलने पड़ रहे थे वो तो है मतलब विनोद मैता कि यह किताब है संजय स्टोरी और उसमें तो उन्होंने लिखा है संजय गांदी तो complete आयाश थे उन्होंने तो एक apprenticeship करने गए थे रोल्स रॉइस वो भी आदी छोड़के आ गए थे और वो ही एक एक एकलोती qualification जो थी उनके पास थी हाँ मैं यह कहा रहा था कि एक यह भी है ना जैसे हम लोगों ने पिछले episode में डिसकूस किया था आइडियास का भी एक power होता है ना सौरब तो जब नाइंटीन सिक्स्टी आप नाइंटीन एटी टू तक आ गए तो आपका थर्टी टू यहर्ज ऑफ सोशलिजम का experience है और आपको पता है कि वो नहीं काम कर रहा है लोगों ने शॉर्टेज देखी है लोगों ने और आप यह भी देखिए एकॉनोमिक्स के जो वैल्यू से वो भी बदल रहे थे बाइंटीन एटीटी टू लोगों को पता चल रहा था कि यार रश्या कहां जा रहा है यूएससर कहां जा रहा है और अमरीका कहां जा रहा है तो शायद यह आइडियास की भी एक बात थी और तो जैसे हम लोग कहते हैं ने पॉलिसी में एक पॉलिसी पाइपलाइन बननी चाहिए तो जो पाइपलाइन है 1970 मिट से यह कॉन्वेसेशन शुरू हो गया था कि यार जो हम लोग कर रहे हैं वह चल नहीं रहा है हम लोग ने बहुत कुछ प्रामिस किया है पर वह चलनी रहा है तो कई जैसे प्रकर ने कहा कुछ कमिटीज ने थोड़ा विप्रीद व्यू भी रखे थे तो वह कॉन्वेसेशन शुरू हो गए थी कि कुछ तो बदलना है जो हम लोग कर रहे हैं वह नहीं चल रहा है तो यह कॉन्वेसेशन को यह एक दशक लगा तो 1982 तक शायद यह पॉलिटिक्स तक भी बात पहुंच गई थी कि यार कुछ तो बदलना है बदलना चाहिए यह आइडियाज वाली बात एकदम सही है तो दो तीन चीजे उस एंड पर दी तो एक तो में को लगता है कि इंद्रा गांधी की सोच उनके बेटे की वज़े से हो गया था तो बहुत जादा चेंजे आये थे मैक्रो एकनॉमिक एंवाइन्मेंट में 79 में भी एक और और प्रैस शॉक आया था तो कुछ तो वह था तीसरी बात यह थे कि जब सन पचास में साट के दशक में भी जब पॉलिसी बनी तब अर्थशास्त्री भी मार्केट ओर इंडिया में तो वह बिलकुल भी नहीं थे मुतस्थ आखे या मिनू मसानी थे मिनू म सांई निए श्रमीक का जो नेरू है थाूर मिनू मसानी नहीं उसका '' SL eggs a pastいきます'तबाए सीथेगा से निए ठाईड सुचर में एकिबिश्ट्या पॉलियमी मिक्स्ट प्पे को यह था रह W टाइम लगता है और Arrow-Debru के जो First and Second Fundamental Theorem of Welfare Economics है जो essentially Markets की तरफ बढ़ते हैं और State को पीछे रखते हैं उनको भी वो भी I think Late 50s में वो पेपर लिखा गया था और उसके बाद उस पर discussion हुआ होगा तो Plus major reason ये भी हुआ रहेगा कि Sunsat में जो East Asian economies है Korea, Taiwan, Singapore तो उनकी वज़े से सबने देखा कि हाँ exports important है Manmohan Singh अपनी thesis में 64 में उनकी thesis publish हुई थी 62 में उन्होंने शाद thesis लिखी थी तो उसमें वो लिखते हैं कि India को export करना चाहिए और export oriented होना चाहिए तो वो भी तो आइडियाज फ्लो कर रहे थे प्रने जो बोल रहे हैं कि वो सारे आइडियाज ऐसे ही आ रहे थे और 82 को Year of Productivity बोला गया उसमें industrial reforms हुए बहुत सारे बहुत सारे reforms तो major जो था वो था Broadbanding या Broadbanding जिससे बोला जाता है और जो Industrial Deregulation जैसे हम अर्विन पानगारिया के तीन खंडों की बात कर रहे थे तो जो तीसरा जो खंड है जो 80, 81 से 88 तक जो है तो उसको उन्होंने Deregulation में तीन divisions में जो है बाटा है तो पहले तो Broadbanding शुरू हुई Broadbanding का मतलब यह है कि आप जैसे मेरी Factory Spoon बना रही है और चमच बना रही है और मेरे को आप कांटा बनाने है तो में को कांटा बनाने के लिए भी Permission लेने पड़ेगी अब Broadbanding में कांटा बनाने के Permission आपको नहीं लेने हैं पर प्रणे सोचो इतने छोटे से चीज से ही इतना फरख पड़ गया Economy मतलब कि ऐसा गला घोट के रखा हुआ था ना कि हलका सा छोड़ा भी तो सास आने लगी बहुत जादा और जैसे जैसे बढ़ दे गए यह Broadbanding के जो सेक्टर है यही वो 80 के दशक में इन ही को वो बढ़ाते गए पड़ाते हैं तो जैसे अगर आप चार पाइए की गाड़ी बना रहे हो बड़ा करते गये तो licenses कम हो गए तो दूसरा capacity जो है वो बहुत बहुत जादा regulated थी तो मेरे पास license है पचार गाड़ीया बनाने का मैं से पचार ही बना सकता हूँ चाहे 100 लोग खड़ियों लाइन में खरीदने के लिए गाड़ी तो उन्हें 10 साल खड़ा रहना पड़ेगा जैसा क्यूंकि उनको दर लगता था ना कि ज्यादा गाड़ी बनाने को देदी तो लोहा खतम हो जाएगा कहीं फिर ऐसा नहीं हो कि फिर साइकल नहीं बनेगी आप तो वह कैसे तो कौन लएगा कितना लएगा कहां से हम फरन एक्षेंज लेखेंगे तो वह भी एक कारण था पर यह चीज इसी इसी मुद्धे पर तो यह शुरुवात होती है बजट एक्षेंज मैनेजमेंट आग 1958 से तब उस ताइम पर यह कंसर्न हो गया गवर्मेंट का क कि हमारी विदेशी मुद्रा कम है उसको कंड्रोल करने तो पैसे तुमको हमारी विदेशी मुद्ध्रा चली जाएगी तो उसलिह आप मिपोर्ट भी नहीं कर सकते तो हम लोग एक प्लोश इकॉनig और वह बजट मैंजमेंट आया भी था 56 में एक बैलेंस ऑफ पेमेंट क्रैसिस हुआ था तो उसके हील्ज पे जो है वह बजट मैंजमेंट टाया था और उसमें बेसिकली यह था कि अगर आप एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो आप इंपोर्ट भी उतना नहीं कर सकता उनका बेसिक यह था उनने दो तीन कंडिशन लगाई थी जैसे अगर आपको कोई भी चीज बनानी है या कोई भी चीज बाहर से लानी है तो उसका डुमेस्टिक अवेलिबिलिटी नहीं होनी चीए मतलब यह सब बाद में हुआ उस आक्ट के अंडर नहीं पर वहीं से शुरू हो कि वो कितना जरूरी है वो चीज कितनी जरूरी है वहां पर सारी सरा Supreme Court तो सारी प्राइब्लों महीं से शुरू होती है और अब अभी बहुत मजा आ रहा है आपको किसनी सिचुएशन कितनी बुरी होगी है अरे यह मतलब ऐसे हस के ट्राजिटी पर हस गे नहीं तो फिर तो रोना पड़ेगा हम लोग वापस आते हैं 1982 पर तो प्रकर जैसा आपने आप कह रहे थे कि यह जो कुछ ब्रॉट्बैंडिंग लाइसेंस थे उनी की वज़े से काफी पॉजिटिव ग्रोथ आने लग गई है ना करेक्ट तो ब्रॉट्बैंडिंग लाइसेंसिक एक था दूसरा था कापैसिटी कि वही जो मैंने बात की कि अगर अगर मैं 100 गाड़ियां बना रहा हूं और 120 अगर मैं बेच सकता हूं तो जो 20 जो मैं को बनानी थी वो पहले सरकार से परमिशन लेनी थी अब मैं अपने आप एक्स्पैंड कर सकता हूं उसमें भी कुछ उन्होंने लिमिट लगाई थी 5% और वो सब रिलाक्स होता गया फिर जैसे उन्होंने बोला कि अगर आपने पिछले साल में अगर आपने 25% से कपैसिटी बढ़ा दिये तो आप अगले साल उसको 30% से बढ़ा सकते हूं तो 80 का जो डेकेट था उस पूरे 80 के दशक में उन्होंने ऐसे ही जो है इन रूल्स को रिलाक्स किया कुछ में तो आटोमाटिक एक्सपैंशन कर दिया था कि अगर आप 100% मेट करते हो तो आप अपने आपी बढ़ा दो आपको हमसे परमिशन लेने की जरूरत ही नहीं है बिलकुल तो यह दो तीन चीजें थी तीसरी चीज यह थी कि जो इंपोर्ट्स थे उसकी जिवा देती कि IMF ने हमें एक लोन दे दिया था 1980-81 में 5 बिलियन 5 बिलियन SDR का दिया था जिसमें हमने सिर्फ 3.9 बिलियन SDR ही उसकी और फिर वह लोन टर्मिनेट कर दिया क्योंकि development में जरूरत नहीं थी पर काफी assistance अच्छी खासी मिल गी थी उस decade में यह चीजें करने की और उसी समय तो 1976 में एक Alexander Committee जो है बैठी थी उसने पहली बार trade को liberalized व्यापार जो है उसको खोलने का प्रस्ताव दिया और पहले एक list होती थी उसको बोलते थी open general licenses OGL अब वो OGL list उन्होंने बोला वापस लिखिया हो अपने बंद क्यों करती जो 50-55 में बंद करती थी तो उ उसमें जो जो है जो जो आइटम उसमें लिखे हुए है वो वो आइटम आप अपने आप इंपोर्ट कर सकते हो आपको किसी से permission लेने की जरूरत नहीं है नहीं तो उस समय तक नहीं तो क्या होता था हर 6 महिने में सरकार एक लाल किताब एक देती थी red book जिसमें लिखा जाता जिसके हमने बात नहीं की कि resources जो है वो limited थे तो जो जो import आ रहा था वो भी सरकार बोल रही थी कि हम ही distribute करेंगे तो उसको बोलते है canalization तो उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने बहार से जितना import आ रहा था वो सरकार की जो trading की company आ है वो वो सारे import लेती थी और फिर वो फिर देती थी लोगों को तो 80 के दशक में decanalization जो है शुरू हो गया और item list पे जाने लगे जो अपने आप private trader अपने आपी लाके और खुदी जो है use कर सकते थे और चौती और आखरी चीज़ ट्रेड पे ये हुई कि बहुत जादा export को promote किया गया तो schemes थी जैसे replenishment licenses, duty drawback, cash compensatory support ये सब पहले था और उसके उपर advanced licensing scheme डाल दी गई, procedures को refine कर दिया गया वगयरा वगयरा तो और इस वज़े से आप देखें तो काफी जादा export oriented market हो गया था और एक आखरी चीज फाइनली जो थी वो MRTP के अंडर जो जो rule बने थे सन 70 में, 70 के दशक में वो सारे relax जो है करने ल जादा भारत में निवेश करने के लिए allow करने लगे और उनको permission मिलने लगी, तो इस वज़े से वो industries भी बढ़ी क्योंकि उनके पास अगर कोई बाहर की company है जिसकी technology इंडिया की company से better है, तो उसमें अगर उन दोनों के बीच में contract होता है, तो वो भारतिय consumer को फैदा होगा, तो वो जादा product भी better बनेगा, और क्योंकि अगर आप अच्छी technology लेओ, तो आपका जो product है वो अच्छा बनेगा, तो अगर आपका product अच्छा बनेगा, तो वो बाहर जब आप export करो, तो वो और अच्छा बिकेगा, तो वो एक circle जो है बन जाता है उसका, और वो 80 का जो दश 80 में, जब वो आए थे अपनी इंद्रा गांदी की death हुई 84 में और उसके बाद राजीव गांदी प्राइम मिनिस्टर बने, तो वो भी एक बड़े modern outlook के थे और उन्होंने कई सारी ऐसी नीतियां वो भी लेके आए, उनकी politics जो है उनका strong point नहीं था, तो इसलिए दो तीन सा में उनके जितने दोस्त थे, उनके जितने सलाकार थे, वो कई सारे उनको छोड़ छोड़ के चले गए, वीपी सिंग जो थे, famously उन्होंने अपनी खुद के पार्टी बना ली और फिर minority government होती गई, जो मैं अपने, मैंने अपने monologue में इसके बारे में बात की है, तो तो ऐसा impact भी हमने देखा, Pepsi ने आके एक factory लगा ली, मोगा में लगाई थी, शाद पंजाब में, और उससे पहले हमने देखा कि MRTP के अंडर कोक और IBM, दो बड़ी-बड़ी company आंडिया से भार चली गई थी, क्योंकि उन्होंने बुला कि हम ये rules, norms से हम नहीं, 78-79 time में, बिलकुल, ब X's instruments, 85 में शुरू हुआ, पर एक और मतलब वे speculation है, पर मैं आप दोनों से discuss करना चाहता था, 1980s तक शायद एक आत्मविश्वास भी आया होगा भारत में, क्योंकि आप 1960s की conversation देखो, तब तक तो लोग ऐसी कानी लिख रहे थे कि भारत गया, मतलब भारत तो Paul Elrich वगेरे, ल भारत को तो लोग कम करने चाहिए, नहीं तो भारत तो भूके नंगे, मर जाएंगे लोग, ऐसी बहुत dominant conversation थी शायद, अरे वो 50-60s की एक science fiction novel है प्रणे, उसमें चांद पे colony बनी हुई है, ठीक है, और वो चांद से अना जुगा के हिंदुस्तान भेज रहे है, उनको तब अब यह तब भी ऐसा लगता था कि हिंदुस्तान की भूकमरी आजमी चांद पर रहने लगेगा, पर हिंदुस्तान अपनी भूकमरी कतम नहीं कर पाएगा, ठीक है, ऐसी सोचती है, तो 1960 की एक आनती और इसका यह बदलाव क्यों आया, क्योंकि टेक्नोलोजी की वज़ा से और टेक्नोलोजी और इंपोर्ट्स का बहुत बड़ा योगदान था इसके लिए, जो नॉर्मन बैरलोग और जो मेक्सिको से हम लोगोंने राइस वराइटी वगरे, राइस वीट वगरे की वराइटी आना शुरू की, तो टेक्नोलोजी का रोल था, और हम लोगोंने तो शुरू हो चुगा था तब तक, तो शायद हम लोग higher level problems solve करने की बात करने लगेते हैं, तब तो ये भी एक शायद बदलाब हुआ होगा, आपको क्या लगता है? करेक्ट, मुझे तो exactly यही लगता है कि धीरे-धीरे जैसे evolution हुआ भारत की आर्थिक विवस्ता का, तो जादा confidence आने लगा, और दूसरी बात, मुझे यह भी लगती है कि जैसे लोग आए, 80 के दशक में, जितने civil servants थे, जैसे Bureau of Industrial Cost and Prices में, सारे liberal civil servants हैं, लोवराज कुमार, वजय केलकर, योगेंद्र अलग, तो उनका जो, उनके नेत्रित्रों में जो भी नीतियां बनी और जिस direction में वो गया, वो सब trade, liberalization की तरफ, जो है बड़ा, Manmohan Singh जो थे, उस समय तक वो Chief Economic Advisor, Economic Affairs Secretary, RBI Governor, Member of Planning Commission, वो यह सब रह चुके थे और उनका open mind था काफी, और confidence था कि हाँ, मतलब भारत में अगर इतना strict control रखना जो है, जरूरी नहीं है विकास के लिए, तो ideas, globally भी ideas dominant हो रहे थे, उस समय चाइना खुल चुका था, Russia जो है, collapse होने वाला था, मतलब Russia तो बनानी था, Soviet Union जो है, वो Russia में जा रहा था, तो globally जैसे एक चीज़ है, VP Singh में Montek Singh Aluwalya को एक M document लिखने के लिए बोला था, वो उन्होंने बोला था क्योंकि वो सन सत्तर के दशक में Malaysia गए थे, और उसके बाद वो Malaysia वापस गए 84 में या 85 में, और उन्होंने difference देखा, तो उन्होंने उसको बोला, Montek को बोला कि अब आप देखो यह हम कैसे करें यहाँ प जो अमरनात वर्मा, जो 91 में जो Secretary थे, उन्होंने कुछ टाइम बिताया था, Bangkok में, United Nations के कोई organization के साथ, जब यह East Asian Miracle हो रहा था, तो उन्होंने भी बहुत closely देखा कि कौन सी policies थी, कैसे उन देशों ने कैसे अपनी नीतियां बदली और क्या किया, क्या ने किया, इंट्रेस् देखा कि क्या हुआ, क्या निवा, फिर आके उन्होंने अपने लोगों से सला ली कि हम ऐसा कैसे कर सकते हैं, तो वो जो flow है, वो I think बहुत क्योंकि उससे पहले, पचास के दशक में, साथ के दशक में, Soviet planning, Soviets का बहुत ज़्यादा बोल बाला था, और वो मुझे लगता है कि बहुत major change था, असी के दशक में. यह भी कह रहा होगे, यार, यह crisis इसलिए हुई है, क्योंकि तुम socialism से भटक गए हो, तुम वापस और socialism लाओ, तो ऐसी बात नहीं हो रही थी, क्या तो? बहुत ज़्यादा हो रही थी, in fact, यह जो टसल जो था कि ज़्यादा control में जाना चाहिए, या open करना चाहिए, यह debate settled कभी नहीं था. In fact, liberalization by stealth, जो है, चोरी-चोरी चुपके-चुपके जो reforms है, वो, अर्विन पानगारिया ने इस face को भी बोला है, और वो इसलिए बोला है, कि वो सब जो है, under the table, जो है, reforms आप कर लो तो कर लो, क्योंकि अगर आप बोलोगे इसके against, तो वो नहीं होगा. In fact, जो 1991 के भी जो reforms थे, उसमें भी बहुत यहीं बोला गया था, कि हम कुछ नहीं बदल रहे हैं, सब सेम है, सब continuous है, नहरू ने जो बोला था, और इंद्रा गांधी ने जो किया था, वो ही हम भी वो ही कर रहे हैं, बस कोई कोई difference नहीं है, और वो सब इसलिए था, क्योंकि and negative changes से बच्चे नहीं, जादा तर इसलिए क्योंकि जो public spending जो थी, सारवाजनिक वियाए जो है, उसमें बहुत जादा बढ़ात्री हुई, और इस वजए से 80 का जो दशक है, उसमें बहुत जादा changes है, तो जैसे अगर मैं आपको कुछ figures दूँ, तो जो current account deficit जो है, चालू ख जाते का घाटा, उसका GDP का percentage 80-85 के बीच में एक दसमलब 7 प्रतिशत था, और वो बढ़के 2.9 प्रतिशत हो गया, 90 तक आते आते, तो वो एकदम से almost double की तरफ जो है आ गया, और जो अब ये सब हमें finance अगर करना था, तो हमें पैसे बाहर से उठाने थे, अब वो पैसे बाह दॉलर, वो बढ़के जब सन 90 तक आते आते वो बढ़के 64 बिलिन डॉलर हो गया था, और मतलब इतनी कमाई थी नहीं उस समय, तो बहुत जादा imbalance था, बहुत जादा disbalance था, मुझे लगता है कि ये disbalance इतना नहीं होता, अगर government की continuity रहती, तो वो 85 में, 86 में, 86 में, वीपी सि forms जब अपने budget में announce किये, उसके बाद उनका और राजीव गंधी का कुछ हुआ, तो उन्होंने सरकार जो है छोड़के एक नई सरकार बना ली, और वो सारी minority governments थी, उसके बाद जितनी आए, वीपी सिंग, चंदरशेखर और नरसे मरा उसके बाद, सब अल्पमत सरकारें थी तो उनके priorities ही कुछ और थे, किसी ने इन चीज़ों पर ध्यान ही नहीं दिया, कि ये जो है fiscal contain करना है, deficit contain करना है, या economics को, economic impression को better करना है, बगएरा बगएरा, तो ये बहुत major problem थी, और एक और अच्छी चीज़ जो बहुत late हुई, वो हुई कि जब हमने, और क्योंकि socialism भी prevalent ह हमने ये सब, सारी ये नीतियां तो हमने लागू कर दी, पर एक medium term reform जो है, वो किसी ने कभी नहीं सोचा, सब कुछ peace meal हो रहा था, सब कुछ short term था, कल कोई नीती बदल दो, परसों ये और बदल दो, उसके अगले दिन कुछ चौत ही और चीज़ कर दो, sustained कोई plan नहीं था कि ह हम कैसे जो है economy को open up करें, तो six or seven plans भी जब आप पढ़े हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, जो दर्शाती है कि political change तो है, और जो अर्विन सुब्रमनियन और Danny Roderick भी जो लिखते हैं, कि एक attitudinal shift जिसकी वो बात करते हैं, असी के दर्शक में, वो तो खर्चा कर जो पर आपको ख्याल नहीं है कि कहां से पैसे आ रहे हैं, और कितना आपका रिंड है, और कितना आपको interest payment देना है, या कितना समय है वो देने का वगर वगर, तो ये सारी चीज़ें जो है, 1991, 1991 के जो liberalization reforms थे, वहां से ये शुरू हुई, और M.Document Pontek में लिखा थ जब VP Singh Malaysia से आये थे वापस और उन्होंने उन्होंने बोला था कि आप कुछ लिखो, तो उसमें उन्होंने specifically यही बात लिखी है, कि यह document एक medium term reform agenda है, short term नहीं है, तो हम macro economic stability पहले लेकि आएंगे, उसके बाद हम reforms जो है, शुरू करेंगे, वो सोच मुझे लगता है कि 80 के देखेंगे, तो शायद एक हानी मिस हो जाएगी, लेकिन कि किस दिशा में जाना है, यह सबसे पहले, 1991 में बोला कि भाई, दिशा तो बदल नहीं है, और हम लोग उस दिशा में जहां से हम लोग अभी तक चल रहे थे, कैसे तो भी, वो हम बदल देंगे, वो एक commitment, political commitment, 91 में तब तक उसके पहले थोड़ा इधर, थोड़ा उधर चल रहा था, उस मामले में प्रणे वो जो राजीव गांधी की सरकार थी ना, वो काफी lost opportunity इंडिया के लिए, जबकि मतलब वो इतनी बड़ी majority भी थी, पर वो politically भी बहुत मेरे खाल से capable सरकार नहीं थी और economically भी capable नहीं जो इंडरा गांधी ने opening शुरू की वो, I mean, liberal minded थे लेकिन नारे बारे बहुत थे, 21 सदी की और जाना है, लेकिन कोई 15 साल का एक ऐसा planning document तक नहीं निकाल के दिया, रहाइट सिर्व एक नारे बाजी के आगे नहीं बड़ी गाड़ी अंड हो सकता है, मतलब एक सोच तो है, ऐसी भी हम रख सकते हैं कि शायद ये stages में होता है, तो जैसे उन्होंने राहूल मुखर जी जो है, एक professor है, उनका एक paper है, जो उन्होंने दो चीजों के बारे में बात की है, दो process of change, एक उन्होंने बोला है, जैसे पानी गरम होता है, तो पानी जब गरम होता है, वो बहुत धीरे-धीरे होता है, और वो एक point के बाद आपको दिखता है कि पानी गरम हो रहा है, पर वो शुरू से खुल रहा था गरम, और दूसरा, दूसरी तरफ है, जैसे एक meteor जो है बाहर से आके एकदम से आके strike करता है, तो वो कहीं से नही नहीं है, बाहर से एकदम से एक change आता है, तो उनका, उनकी जो सोच है, वो जैसे पहला जो है tipping point है, एक धीरे-धीरे-धीरे-धीरे करके आप एक point पे आते हो, और उसके बाद वो change हो जाता है, तो आपको change तो आपको तब ही दिखता है, पर आप यह नहीं देख रहे हो कि व लेकिन पीछे से वो काफी देर से पानी गरमा रहा है, तो अब यह empirical तो इसमें कुछ नहीं है, पर मैं सोचने वाली बात है कि यह कौन सा वाला है, 91, यह क्या वो धीरे-धीरे गरम हो रहा था, कि वो एकदम से उबाला गया, वो तो मेरे कहाल जब काफी clear है, मतलब पहले चीज हो रही थी और ऐसा भी नहीं जिसको कहते है, मनमोहन सिंग का वो जो डालोग था ना, कि मतलब जिस आइडिया का टाइम आ गया है, तो फिर उसको कोई रोक नहीं सकता है, तो वो मेरे को लगता है, ऐसे हलके में बोला नहीं था, उन्होंने देखा हुआ कि आइडिया कब से था, पर अब आइडिया का टाइम आया है, तो वो आइडिया होना चाहिए, कितने सारे लोग उसको कर रहे हैं, मुझे तो मैं तो वीपी सिंग को बहुत ज्यादा सोचलिस टाइप ही समझता था, जबकि आप बोल रहे हैं, वो M-Document का inspiration वीपी सिंग थे, उन्हीं से काफी सारे लोगों को बड़े-बड़े नेताओं को लग रहा था ना कि हमको अपनी सोच बदलनी चाहिए, इंद्रा गांधी को हम कितना बोलते हैं, इतनी लेफ्टिस्ती पर फाइनली उन्होंने भी अपनी चेंज करी ना अपनी सोच, बिलकुल, बिलकुल, और असी के द गुपता कमिटी रिपोर्ट जिसने एक्टिवली बोला कि पब्लिक सेक्टर जो है, जितना है, सब कुछ आप बंद कर दो, basically, उनका ये था, तो ये बहुत सारी है रिपोर्ट से, अब ये बात अलगे कि अर्जुन संगुपता कमिटी रिपोर्ट पे दो साल तक कुछ नही रिपोर्ट पे बहुत टाइम तक, in fact, वो तो पब्लिश भी नहीं, mainstream magazine में आई थी वो, government में शायद वो बाहर पब्लिश भी नहीं कि, पर हाँ, पर ये ideas brew कर रहे थे, 91 के point पे उसको act किया गया, और थोड़ा open तो हो गया, इंडिया प्रने शायद सहमत होगी, तो लेकिन प चुटी चुटी चीजों में फुटकर फुटकर जिसको बोलते हैं, हमने reform किया, तो क्या रहे गया, और अभी तक क्या रहे गया है, तो एक तो मैं को लगता है कि, ये मेरा personal view है कि economy या economic development moving target है, तो हम अगर कुछ achieve कर लेते हैं, तो हम फिर और जादा सोचते हैं, और हमारा तो फिर नया benchmark हो जाता है, और फिर हम सोचते हैं कि, अरे हमने कुछ achieve किया ही नहीं, एक तो मुझे लगता है, वैसा है, दूसरा, तो उस हिसाब से अगर देखें, तो बहुत कुछ achieve करना है, पर अगर हम benchmark constant रखेंगी, कहां से शुरुवात हुई थी और 60 साल, 70 साल में आज हमारी economy कहां आई है, मुझे लगता है कि दो-तीन चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा change करनी जी है, पहली तो एक जो capital account convertibility, जिसे बोलते हैं कि आप विदेश में आप क्या चीज़ें खरीद सकते हैं, आप कितनी चीज़ें ला सकते हैं, क्या आप वहाँ पर property खरीद सकते ह तो ये वाली जो चीज़ें हैं, वो कुछ जो इन्होंने बोला था, 91 reforms के टाइम पे सारी बातें हुई थी, कि ये सब बदलेगा, तो वो एक मुझे लगता है कि नहीं हुई, दूसरी major जो मुझे लगता है, जो इन्हें करना चीज़ें है, वो यही है कि public sector को industry जो है, मतलब Air India बेचने में इतना time लग गया, और Air India एक इतना politicized, इतना public, इतना media में इतना ये है, पर disinvestment, जिससे बोलता है, मैं को लगता है, वो बिलकुर, in fact, public sector enterprises बड़ी रही है अभी तक, तो वो मुझे लगता है, बहुत ही बड़ा failure है, 91 reforms का. I think Pranay ने एक बार बताया था मेरे को, मतलब, we finally Air India बिक बी गई, लेकिन 5 साल में कुछ ऐसे प्रणे, 100 से ज़्यादा नहीं शुरू हो गई हैं, बहुत तो 300 से ज़्यादा हो गया, 300 से ज़्यादा, अरे बहुत तो एक 1100 तकरीबन सरकारी कंपनिया हैं भारत में, ये देव लेकिन और प्रकर, लैंड, लेबर, कैपिटल ये तीन चीज जो हम लोग कहते हैं, वो भी तो रिफॉर्म नहीं हुआ है, तो एक अनिरुद बहमन है, उनका में कुछ पढ़ रहा था, तो उन्होंने भी ये लिखा था कि सोच जो है टॉप पे बदल, एकदम टॉप पे शा सारी जितने एक्ट्स हैं, जो 50's के एक्ट्स हैं, वो अधिकतर एक्ट्स अभी भी चलते आ रहे हैं, लैंड की अगर बात करें, उसमें बहुत जादा और भी operational problems हैं, पर at least policies तो definitely evolved नहीं हुई है, तीनों चीज़ों में नहीं है, capital तो मैंने बताई, capital convertibility नहीं है, पर land और labor दोनों ही, it's, it's, there's a long way to go, बिलकुल, वो दुखडा रोने के लिए एक और एपिसोड करना पड़ेगा, कम से कम, तो वो और फिर कभी करेंगे, लेकिन प्रकर बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुढने का इस पुलिया बाजी में, और इस एपिसोड का अंथम थोड करेंगे, वो कहानी पूरी बया करें विस्तृत में, तो प्रकर वो करेंगे, आप सुनिये, और आप बताइए हमें ये एपिसोड आपको कैसा लगा, बहुत-बहुत शुक्रिया प्रकर, और इसी बात पर ये पुलिया बाजी खतम करते हैं, और आप सुनिये, किस तरीके से कहानी आगे बढ़ती है, 1991 और खतम होने से पहले अब पुलिया बाजी का अपना चैनल है यूट्यूब पे, तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाईए, ताकि आपको हमेशा इतलह मिल जाए, कि हमारा नया एपिसोड उस पर आ रहा है, तो जरूर खु सब्सक्राइब का चैनल है यूट्यूब पर, धन्यवाद. खर्च ने देश की साख को कम कर दिया और भारत की आर्थिक स्थिती अस्तिर हो गई सो धारूं की तत्का लिखता को अब नकारा नहीं जा सकता था 1989 के अंध तक भारती विदेशी बंडार केवल दो महीने के आयाद को कवर कर सकता था खाडी युद के दोरान लागू किये गए प्रतिबंदों ने तेल आयात बिल को लगभग दो गुना कर दिया और पहले से ही विकट स्थिती को बढ़ा दिया चूंकि मुद्रा स्थिती और घाटा दोनों दोरे अंकों में चड़ गए क्रेडिट रेटिंग एजनसी मूडीज ने ऑगस्ट उनने सुननबवे में संभावित गिरावट के लिए बारत को क्रेडिट वच पर रख जिससे क्रेडिट जोटाना और भी कटिन हो गया 1989 में प्रधानमंत्री वीपी सिंग के नेत्रत्रवाली अल्पमत सरकार ने स्थिती को सुलजाने की कोशिश की लेकिंग सिंग ने अपनी राजनितिक पूंजी सरकारी नोक्रियों में जाती आधारेच सकारात्म अपतारवाई के विस्तार पर खर्च करेड़ संप्रदायक दंगो या लड़कराती अर्थ्विवस्ता से निपटने में असमर्थ उनकी सरकार ने 344 दिनों में विश्वास खो दिया सिंग के उस्तराधिकारी के रूप में चंद्रशेकर ने नवेंबर 1990 में अल्पमत सरकार का नित्रत्व किया संद्रशेकर की सरकार को कॉंग्रेस का भारी समर्थन प्राप था एक महीने के बीथर बाजार अनुक वित्तमंत्री यश्वन सिना ने राजगोशिय घाटे में दो प्रतिशत की कटोती करने की योजना की घोशना की चल रही आर्थिक कूट मीती के परिमान सरूप चनवरी 1991 में IMF ने 1.8 बिलियन डॉलर का रिन भारत को दिया फिर भी यह केवल 40 दिनों के आयात को खरीदने के लिए ही परियाप था क्योंकि भारतिय रिजर्व बैंक में रुपे का निश्चित विनमय दर को बनाई रखने की कोशिश की थे सिनहा को अपने फर्वरी के बजट में IMF से फंडिंग सुरक्षित करने के लिए आर्थिक सिदारों की घोशना करने कॉंग्रेस पार्टी ने बजट में देरी करने के लिए सरकार को मजबूर किया मार्च में कॉंग्रेस पार्टी ने प्रधान मंत्री पर अपने नेता राजीव गांदी की निग्रामी करने का आरोप लगाया और समर्थन वापिस लिए चंदर शेखर जो प्रधान मंत्री थे ने केवल साथ महीने कार्याले में रहने के बाद इस्तीफा दे दिया अगले ही दिन S.N.P. ने भारत की क्रेडिट रेटिंग को डाउन ग्रेड कर दिया भारत के अपने दीरकालिक रिनोग को चुकाने की शमता में विश्वास की कमी का ये एक संकेक था सिनहा के पास विकल्प नहीं थे अंतिम उपाई के रूप में उन्होंने अधिक विदेशी मुद्रा पर बातचीत करने और कम से कम आवश्चक आयात के लिए भुक्तान करने के लिए भारत का सोना बेच दिया लेकिन भारत की साख नीचे थी और खरीदारों ने सोने को भारत के तेजोरियां में रहने देने के बजाए उसे भौतिक रूप से विदेशों में बेजने पर बनबूर किया इस कठोर उपाय से जोटाइक गई धन्राशी केवल एक महिने के आयात के लिए भुक्तान कर सकती थी आर्थिक नीती सुधारों से ज़रूरी एक और चीज थी एक कार्यशील सरकार संकट के बीच एक नया चुनावी चक्रस सामने आया जैसे ही चुनावी प्रचाद चल रहे थे श्रीलंकाई, अलगावादी, समो, लिबरेशन, टाइगर्स और तमिल इलम ने सबसे आगे चल रहे राजीर गंदी की हत्या गई 1991 के चुनावी में पिछले चुनावी की तरफ किसी और पार्टी को सपश्ट बहुमत नहीं मिला पर कॉंग्रिस पार्टी ने सबसे अडिक सीदे जी जून 1991 में राओ, पीबी नरसिमा राओ ने भारत के नौवे प्रधा मंत्री के रूप में शब शपत ली एक और नाजुक अल्ब संख्यक सरकार का नेत्रित्व करने की अब उनकी बार थी पद समालने से एक दिन पहले राओ ने अपने क्याबिनेट सचिव नरिष चंद्रा से पूछा क्या आर्थिक स्थिती इतनी खराब है नहीं महोदै आर्थिक स्थिती और भी जाला खराब है तब भारत का भंडार केवल दो सप्ता के आयात के लिए जदी दे सकता था यदि सुधारों में कोई भी देरी हो थी भारत अधिकारिक्ता तोर पर अपने रिनो को चूक देता राव की कार्याले की परिभाशित कारवाई एक समाजवादी प्रतिष्ठान के भीतर विश्वस्निय मंत्रियों और तक्नीकी विशेशक्वियों की टीम को एक साथ रखना था अपनी पहली बैठग में मनमोहन सिंग ने पात साल की दृष्टिकोन के साथ सुधार कार्यक्रम की रूप रिखा तयार की और अपने टीम को एक पतकालिक कदम रखे उन्होंने कहा यदि आप में से किसी को प्रस्ताव सुधार कार्यक्रम में कोई कठनाई है तो हम आपके लिए अन्य चीजे करने के लिए ढून सकते हैं उनका ये कहा आने वाले दिनों के लिए टोन सेट कर रहा था एक हफते के भीदर सिंग ने राओ को रुपए के दो चड़निया अवमोलियन का प्रस्ताव करते हुए हस्त लिखित नोत बेजाओ दो दिनों में रुपए का लगभग 20 प्रतिशत अवमोलियन किया जाना था अवमोलियन के बारे में पूरी गोपनिय अता थी राओ और सिंग पुराने रक्षा कॉंग्रेस पार्टी के समाजवादियों और विपक्ष तक तो पहुँच रहे थी अल्पमत सरकार के रूप में इन समों का समर्थन करना सबसे महत्वपून था और अवमोलियन के बारे में सिफ कुछ चन्द चार या पांट जनों को भी बता एक जुलाई को पद्गरांड करने के आठ दिन बाद रुपे का अवमोलियन साथ प्रतिशत और नौ प्रतिशत तक बैक चानलों के माध्यम से किया गया संचार केवल बारतिया रिजर्व बैंक के अधिकारियों सिंग और राओ के बीच ही था राजनीतिक वर्गों के भीतर अफरात अफरी मच गई राओ को अपनी पार्टी के बेतर और विपक्ष और समाजवादियों की पतिक्राओं के बीच अपनी अल्पमत सरकार के अस्तित्व के लिए डर था इसलिए उन्होंने सिंग को दूसरे अवमोल्यन पर रोखने के लिए बुलाया ये उसी सुबह था 3 जुलाई की सुबह जिस दिन दूसरा अवमोल्यन होना था हाला कि रुपे को 11 फीजदी तक अवमोल्यन करने की प्रक्रिया पहले से ही गती में थी और सिंग ने राव को बताया कि ये हो चुका है एक सस्ते रुपए का मतलब था कि भारतिय निर्यात बाजार में अधिक प्रतिसपर्धी हो सकती थी और यह बहुत आवश्यक विदेशी मुद्रा ला सकती थी यह सुधार तभी प्रभावित होता जब व्यापार सुरक्षा के जटिल धाचों को ध्वस्त कर दिया जाता अलुवाल्या ने मॉन्टेक सिंग अलुवाल्या ने प्रधानमंत्री वीपी सिंग के लिए सुधार ब्लूप्रिंट के रूप में दस्तावेस का मसौदा तयार किया था जिसमें निर्यात को प्रोचसाहिद करने और आयाच शुलक और लाइसेंस को कम करने की सिफारिश की गई थी नीन जुलाई को दूसरे अब मूल्यन के बाद ही इन में से कुछ सुधारों को कम करने का अफसर मिला अलुवाल्या आवश्यक सुधारों के माध्यम से वनिज्य मंत्री चदंबरम के साथ चले एक नीती तयार की और राव और सिंग को इसे मंजूरी देने के लिए बोला सभी आट धंटों के भीतर हुआ अगले दिन चदंबरम में व्यापार सुधारों के गोश्णा दे जब आर्थिक सुधार चल रहे थे राव का राजनीतिक डर सच हो गया जब उनकी सरकार को 15 जुलाई को लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव का सामना करना पड़ा एक तीसरी अलप संक्यक सरकार गिरने वाली थी अपनी पार्टी के भीतर और बाहर एहम सहमती बनाने के उनके प्रयासों के बावजूद कठोर नीतगती परिवर्तन के लिए परयाप समर्थन नहीं था लोकसभा में पहले भाशन में राउ ने संस्कृत के शलोकों के साथ पार्टीयों से अपील की और आर्थिक सुधारों की अध्यात्मिक हस्ताक्षिप के रूप में पेश किया शायद अध्यात्मिक रूप से परयाप नहीं यह देखते हुए कि दक्षन पंथी राष्ट्रवाद भारत्य जन्ता पार्टी ने सरकार के खिलाफ मद्दान किया वाम पंथियों को एक दुविधा का सामना करना पड़ा सुधारों की पक्ष में मद्दान का मतलब था प्रो मारकेट सुधारों को मनजूरी देना और उनकी विचारधारा के खिलाफ जाना लेकिन अन्यता मतलब था भारत्य जन्ता पार्टी के साथ गड़ बंदन करना और राजमीतिक अस्थिरता को लुभाना इसके बजाए वामपंतियों ने बाहर निकलने का विकल्ब किया राव की सरकार गित्ते गित्ते बच गए हालाकि वे वोट से बच गए राव और सिंग स्तंबित थे उन्होंने राश्ट्रपती आरवेंका ट्रमन जैसे शक्तिशाली सहयोगियों को भी अलब कर दिया जो इस बात से नाराज थे कि उन्हें बूत्रा अवमूलियन के पेश से बाहर कर दिया गया था उन्होंने सिंग को दूसरे अवमूलियन के साथ आगे नहीं बढ़ने के लिए भी कहा था इस भारी दबाव के बावजूद राव और सिंग टटे रहे 24 जुलाई को सरकार ने एक दूसरे के चार घंटे के भीतर अग्योकिक लाइसेंस और बजट की गोशना की भारत ने विदेशी निवेश का अब स्वागत किया सरकार ने सरवाजनिक शेत्र के विनिवेश की भी घोशना की और इसने एकादिकार और विदेशी मुद्रा निवेश के को नियंतरन करने वाले अधिमियमों के तहत लाइसेंसिंग प्रक्रियाओं को महत्वक पून रूप से कम कर दिया निजी कंपनिया बाजार की माउं की अनुसार उत्पादन कर सकती है और कीमत और गुनवत्ता पर पतिसपरधा कर सकती है एक नियमिक स्थापित किये गए और अर्थव्यवस्ता को नियंतरन करने वाली पुरानी संस्थाओं को भंग कर दिया गया भारत निजी उद्यम के मूल्य को पैचानते हुए बाजार आधारित अर्थव्यवस्ता की ओर बढ़ रहा था यह सिर्फ एक नीतिगत बदलाव नहीं भाख बलके वैचार एक बदलाव भारत ने सुधारों के कारण भुक्तान संतुलन के संकट को कम कर दिया इस प्रक्रिया में इसी वर्ष के भीतर भारत ने विश्वसनियता हासिल कर ली और IMF और विश्म ब्रैंक से रिंट प्राप्त कर लिया यह सब चुने जाने के महस एक महिने के अंदर हुआ हलाकि बहुत कुछ हासिल किया जा चुका था लेकिन यह तो सिर्व शुरुआत थी अगस्ट 1991 में सरकार ने बैंकिंग शेत्र सुधारों पर M. Narsimum के नेत्रत्रवाली समती की घोष्णा की राजा चिलया के नेत्रत्रवाली कर सुधार समती की घोष्णा की और विदेश निवेश सर्वाधन बोर्ड की स्थापना की इसके बाद की दशकों में मनमोहन सिंग के इन 1991 के बजट भाषन में उल्लिखित वचारों को विभिन बचारधारों और पार्टी संबनताओं की सरकारों द्वारा साकार और कार्य निर्वित किया गया 1991 के सुधारों में कई सबब है वे संकट को आम सहमती की ओर बढ़ाने के लिए आवश्चक राजनीतिक पैतरेबाजी के लिए प्लेबुक प्रदाम करते हैं वे विचारों की भूमेका को प्रदर्शित रगते हैं आर्थिक विचारों को किसी भी सरकार या नीतिगत बुनियाद धाचे के भीदर विक्सित और प्रतिपोष करने की आवश्चकता होती है और अंत में वे सिखाते हैं कि बाजारों और निजी उद्यमों को अपनाने से ही भारत की किस्मत बदली गई अन्यवाद अनुसंधान के लिए स्थापित एक स्वतंत्र संस्था है आप दुनिया के किसी भी कोने में हो आपकी उम्र कुछ भी हो अगर आप पुब्लिक पॉलिक पॉलिसी, विदेशनीती या टेक्नलोजी गवननेंस में रुची रखते हैं तो तक्षशीला की वेबसाइट तक्षशीला.org.in पर उनके कोर्स को जरूर चेक कीजिए और अगर आप पुलियाबाजी में शामिल होना चाहते हैं तो हम से कनेक कीजिए पुलियाबाजी at gmail.com पर या फिर at पुलियाबाजी ट्विटर पर. शुक्रिया. Hey, it's been another great week on the IVM Podcast Network. On Agla Station Adalthood, Ritasha and Ayushi are in conversation with journalist Pallavi Aiyar. They talk about her having lived in so many different cities, adulting through it all, and what motherhood meets to her and how young folk can lead better lives and support the nation's progress. On Smarter with Sid, Sidhat asks if energy management is just a better way of time management. Tune in to find out if this is practical and possible. On Kheil Neeti, Rajiv Mishra, Ayaz Meman and Sabah Karim talk about Team India's elimination from the T20 World Cup, Pakistan's new team and New Zealand stepping into the semi-finals. On Smile India, Shifa discusses a Kolkata-based NGO that's trying to help single-screen cinema survive. And on Hans Vani, hear the story, Mere Lie Ek Minute, and find out why a depressed man mourns his own death by observing silence for a whole minute. Do follow us on social media. We're IVM Podcasts on Twitter, Facebook, Instagram, and LinkedIn. And do follow us on YouTube. We have a number of different channels. You can find them on ivmpodcast.com slash YouTube, where you'll be able to take a look at all of the channels we have. And finally, we'd like to thank our sponsors this week. Cred, Bank of Baroda, Quarter, CoinSwitch Cuberts, Slay Coffee, Intel, and Oxfam India. Thank you so much. You make this possible. Namaste. This is Cyrus Brocha. I am part of the Government Cancel Culture Programme to remove rubbish off all the different streams available. So what we have is all the collected rubbish we put together on our show. It's called Cyrus Says. It's on IVM Podcasts. You have to watch it and listen to it. It's on our app. It's on our website. It's on the YouTube channel. It's on Facebook. There are many different ways. Don't bother me and ask me how. You have to find out. We talk to different personalities. Many of them are known. Some are just people we meet downstairs and invite them up for time. But the point is, it's fun and it's very therapeutic. So please join in and listen to Cyrus Says.